नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के हरा राशन कार्डधारियों को छह माह का मिलेगा चावल। Jharkhand विधानसभा सत्र के शून्यकाल के दौरान गुमला विधायक भूषण तिर्की द्वारा राज्य के हरा राशन कार्डधारियों के मुद्दा को उठाए जाने के बाद हरा राशन कार्डधारियों की निराशा जल्द ही दूर होने की संभावना है। उम्मीद है कि छह माह का राशन एक बार में ही मिलेगा। इसके लिए Jharkhand सरकार के खाद्य एवं उपभोक्ता मामले के निदेशालय द्वारा राज्य के नौ जिलों के जिला आपूर्ति पदाधिकारी को पत्र जारी किया गया है। बता दें, राज्य के गुमला समेत हजारीबाग, खूंटी, लातेहार, लोहरदगा, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा डीएसओ को पत्र जारी किया गया है, जिसमें नवंबर 2022 से अप्रैल 2023 तक के लिए Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना से आच्छादित सभी परिवारों के बीच चावल वितरण करने संबंधी आदेश है। आदेश के तहत अन्य राशन कार्डधारियों के साथ उपरोक्त जिलों के हरा राशन कार्डधारियों को न केवल गत वर्ष नवंबर एवं दिसंबर माह तथा इस वर्ष जनवरी, फरवरी, मार्च और आने वाले माह अप्रैल का चावल एक मुश्त मिलेगा, बल्कि इसके बाद हर माह सुचारू रूप से भी मिलेगा। मौसम विज्ञान विभाग Ranchi केंद्र ने Jharkhand के सभी जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है, जिसके तहत 8 और 9 मार्च को राज्य के कई हिस्सों में वज्रपात और मेघ गर्जन हो सकती है। इसके साथ ही सतही हवा 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चलेगी। वहीं 7 मार्च को राज्य के पश्चिमी भाग पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार व लोहरदगा जिला में मेघ गर्जन के साथ हल्के दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं 8 मार्च होली के दिन भी राज्य के कई हिस्सों में भी हल्के दर्ज की बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 9 मार्च को राज्य के उत्तर पूर्वी जिलों में देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज, वहीं दक्षिणी हिस्सा पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा व सरायकेला, खरसावां में भी मेघ गर्जन के साथ हल्के दर्ज की वर्षा हो सकती है। मौसम में यह बदलाव पश्चिमी विक्षोभ होने के कारण हो रही है। 10 मार्च को भी दक्षिणी Jharkhand में मेघ गर्जन व तेज हवाएं चलने की संभावना है। Jharkhand में दसवीं बारहवीं के अड़सठ टॉपर्स को मिलेगा नगद राशि के साथ लैपटॉप और स्मार्टफोन। Jharkhand में 2022 में दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के अड़सठ टॉपर्स को राज्य सरकार इसी महीने सम्मानित करने जा रही है। बता दें, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल, सीबीएसई और आईसीएसई के तीन टॉपर्स को सरकार सम्मानित करेगी। इन्हें नगद राशि के साथ साथ साठ हजार का लैपटॉप और बीस हजार का स्मार्टफोन भी दिया जाएगा। स्टेट टॉपर को तीन लाख रुपए, सेकेंड स्टेट टॉपर को दो लाख रुपए और थर्ड टॉपर को एक लाख रुपए मिलेंगे। वहीं स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी कर ली है। सम्मान समारोह की तारीख का निर्धारण हो रहा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से समय मिलने के बाद तारीख की घोषणा की जाएगी। राज्य सरकार ने टॉपर्स को नगद राशि देने की योजना 2020 से ही शुरू की थी। 2020 में हुई दसवीं बारहवीं की परीक्षा के टॉपर्स को नगद राशि दी गई थी।
लेकिन 2021 के टॉपर्स को यह सम्मान नहीं मिल सका। अब सरकार 2022 के टॉपर को सम्मानित करने जा रही है। होली को लेकर सज गए Ranchi के बाजार। रंगों के त्यौहार होली को लेकर जहां राजधानी Ranchi में जगह जगह बाजार सज गए हैं, वहीं बड़ी संख्या में लोग होली की खरीदारी कर रहे हैं। होली के बाजार में एक से बढ़कर एक पिचकारी, हर्बल रंग और मुखौटे लोगों द्वारा खूब पसंद किए जा रहे हैं। इन सब के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितने लोकप्रिय हैं, यह अपर बाजार के होली बाजार में दिख रहा है, जहां हर कोई पीएम नरेंद्र मोदी के चेहरे वाला मोदी मुखौटा खरीदना चाहता है। बता दें, अपर बाजार के थोक बाजार में एक सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये तक तो खुदरा बाजार में मोदी मुखौटा अढ़ाई सौ रुपये तक में बिक रहा है। बता दें, बड़े बच्चे से लेकर हर कोई मोदी मुखौटा खरीदना चाहता है। अपर बाजार में मुखौटा बेच रहे दुकानदार गौतम शर्मा ने बताया है कि दस रुपये से लेकर दो सौ पचास रुपये तक के मुखौटे हैं, लेकिन डिमांड सबसे ज़्यादा मोदी मुखौटे की है। तमिलनाडु में Jharkhand के श्रमिक सुरक्षित, सरकार का दावा। तमिलनाडु में हिंदी भाषी मजदूरों और कामगारों के साथ मारपीट और हमले की खबरें सोशल मीडिया पर आने के बाद Jharkhand सरकार के श्रम विभाग की टीम जब तमिलनाडु के अलग अलग जिलों में पहुंची तो तस्वीरें कुछ और ही नजर आई। लिहाजा परिजनों में फैले खौफ को दूर करने के लिए श्रम विभाग की टीम ने खुद मजदूरों की वीडियो बनाई है, जिसमें वे आश्वस्त कर रहे हैं कि सभी सुरक्षित हैं। हिंदी भाषी होने पर किसी तरह के अपमान का सामना नहीं करना पड़ रहा है, किसी तरह की मारपीट नहीं हो रही है। बता दें, लातेहार बरवाडीह के पप्पू, संतोष राम, छोटू, रमेश भुइयां, सरायकेला खरसावां के प्रकाश कालिंग, श्याम सभी प्रवासी श्रमिक तमिलनाडु के कोयम्बटूर और त्रिपुरा के अलग अलग फैक्ट्री और कंस्ट्रक्शन साइट्स में सुरक्षित अपने काम में लगे हैं। Ranchi में इन्फेक्टेड जोन में मुर्गियों को मारने का अभियान शुरू। पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के आवास में पाली जा रही मुर्गियों में बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद सोमवार से मुर्गियों, बत्तख को मारने का काम शुरू हो गया है। ओल्ड जेल रोड चौराहा से एक किलोमीटर की परिधि में सभी मुर्गियां, बत्तख और अन्य पक्षी को मारा जा रहा है। वहीं अंडे को भी नष्ट किया जा रहा है। बता दें, बर्ड फ्लू अन्य क्षेत्रों में न फैले इसलिए पशुपालन विभाग, Ranchi नगर निगम, जिला प्रशासन और Ranchi पुलिस की टीम ज्वाइंट अभियान चला रही है। रविवार को उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने जिला पशुपालन पदाधिकारी, Ranchi नगर निगम के पदाधिकारी के साथ बैठक की। बैठक में तय हुआ है कि जल्द ही भारत सरकार के गाइडलाइन के अनुसार एक इन्फेक्टेड जोन में अभी बैकार्ड यानी मुर्गा मुर्गी बत्तख को मारकर डिस्पोज किया जाए। होली, शब ए बारात और रामनवमी को लेकर डीजीपी ने की बैठक। होली, शब ए बारात और रामनवमी को लेकर Jharkhand पुलिस अलर्ट मोड पर है। अपराध कर्मियों और असामाजिक तत्वों पर कड़ी निगरानी रखी जाएगी। यह बातें डीजीपी अजय कुमार सिन्हा ने सोमवार को जिले के एसपी और सभी रेंज के डीआईजी के किए गए समीक्षा बैठक के दौरान कही।
डीजीपी ने रेंज के डीआईजी और जिले के एसपी से राज्य में त्योहारों के अवसर पर हर हाल में शांति व्यवस्था कायम रखने के निर्देश दिए। बैठक में सभी जिलों में विधि व्यवस्था बनाए एवं अपराध नियंत्रण हेतु जिलावार समीक्षा की गई। डीजीपी ने सभी जिलों के एसपी को संवेदनशील जगहों को चिन्हित करते हुए वैसे स्थानों से लगातार आसूचना संकलन करने, शांति समिति की बैठक करने एवं स्थानीय लोगों से लगातार संपर्क बनाए रखते हुए सघन गश्ती एवं चेकिंग करने के निर्देश दिए। सभी एसपी को अपने अपने जिला में पूर्व में घटित सांप्रदायिक घटनाओं के आरोपित अपराध कर्मियों पर कड़ी निगरानी रखने एवं फरार अभियुक्तों की अविलंब गिरफ्तारी के भी निर्देश दिए हैं। बीजेपी नेताओं ने की राज्यपाल से मुलाकात। आईएएस राजीव अरुण एक्का ऐसा नाम जो Jharkhand सरकार में नई मुसीबत बनकर सामने आया है। बता दें, रविवार को आईएएस का वीडियो वायरल होने के बाद बीजेपी Hemant सरकार पर हमलावर हो गई है। भ्रष्टाचार के आरोप में घिरे सीएम के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का का तबादला Jharkhand सरकार ने पंचायती राज विभाग में कर दिया है, लेकिन मामला इससे शांत होता नहीं दिख रहा। बीजेपी आईएएस राजीव की निलंबन की मांग कर रही है। इसे लेकर भारतीय जनता पार्टी का एक शिष्टमंडल राज्यपाल से मिला है। साथ ही पूरे प्रकरण की सीबीआई जांच की भी मांग की गई है। Jharkhand के सरकारी अंग्रेजी माध्यम के विद्यालयों में नामांकन प्रक्रिया शुरू। Jharkhand के सरकारी अंग्रेजी माध्यम के विद्यालयों यानी मॉडल स्कूल में नामांकन के लिए अब 11 मार्च तक आवेदन जमा किया जाएगा। जैक ने परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि बढ़ा दी है। इसे लेकर दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। जैक ने अपने पत्र में कहा है कि विद्यार्थी अब 11 मार्च तक आवेदन जमा कर सकते हैं। आवेदन ऑनलाइन जमा लिया जा रहा है। होली में नकली शराब से भरा बाजार। होली में शराब के शौकीन सतर्क हो जाए, कहीं आप नकली शराब तो नहीं पी रहे हैं। बता दें, धनबाद जिला के विभिन्न क्षेत्रों में अवैध शराब का कारोबार जोरों से फल फूल रहा है। अवैध कारोबारी नकली शराब बनाकर महंगे ब्रांड की बोतल में डालकर लोकल बाजार में बेच रहे हैं। धनबाद के कई क्षेत्र में अवैध शराब का कारोबार हो रहा है। इसके साथ ही अवैध कारोबारी इस बार होली के अवसर पर बिहार के बाजार में भी अवैध शराब खपाने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। होली में अश्लील गीत बजाने वाले पर पुलिस की नज़र। होली का पर्व उल्लास के साथ मनाए। सार्वजनिक तौर पर होली के दौरान अश्लील गीत बजाने और नशा करके हुड़दंग करने वाले पर पुलिस की नज़र रहेगी। ऐसे लोगों को हाजत में भी जाना पड़ सकता है। एसएसपी प्रभात कुमार ने बताया है कि होली में क्यूआरटी तैनात रहेगी। उड़नदस्ता के रूप में बल के लोग बाइक से गली मोहल्ले में गश्ती करेंगे। सभी थाना प्रभारी अपने अपने क्षेत्र में शांति बनाए रखने में सहयोग भी करेंगे। एसएसपी ने बताया है कि शब ए बारात और होली साथ होने के कारण धार्मिक स्थलों पर दंडाधिकारी के साथ फोर्स की प्रतिनियुक्ति की गई है। संवेदनशील इलाकों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती होगी। सीसीआर में रिजर्व बल भी रखा जाएगा।
भ्रष्टाचार के जाल में सत्रह इंजीनियर और पाँच ठेकेदार ईडी के निशाने। सवा सौ करोड़ की अवैध चल अचल संपत्ति के मालिक निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम की कड़ी में कई और नाम जुड़ेंगे। वीरेंद्र राम के करीबी राम पुकार राम के यहाँ भी ईडी को ढेरों दस्तावेज मिले हैं। अब इस पर कार्रवाई की जद में सत्रह इंजीनियर और पाँच ठेकेदार हैं। जानकारी के मुताबिक ईडी कई महीने से इनकी गतिविधियों पर निगाह रख रही थी। इनके फोन सर्विस लाइन्स पर हैं। पर्याप्त सबूत भी जुटाए जा चुके हैं। अधिकारियों की हरी झंडी मिलते ही कार्रवाई की प्रक्रिया को अंजाम दिया जाएगा। रामगढ़ में हार की समीक्षा करेगी कांग्रेस। कांग्रेस रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में हार के कारणों की समीक्षा करेगी। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में हार हुई है, इसे उन्होंने पहले ही स्वीकार किया और इससे सीख लेने की बात कही। पार्टी पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ी थी, लेकिन जनता ने जो जनादेश दिया उसका सम्मान करना चाहिए, उसे सिरे से झुठलाया नहीं जा सकता। चुनाव के दौरान सभी मंत्री, कार्यकारी अध्यक्ष तक लगे हुए थे। एक कांग्रेस नेता द्वारा इस्तीफा मांगे जाने की बात को हंसी में उड़ाते हुए राजेश ठाकुर ने कहा कि होली के माहौल में लोग ऐसी बात कर जाते हैं। कांग्रेस के तीन विधायकों डॉक्टर इरफान अंसारी, नमल बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप का निलंबन वापस होने के सवाल पर राजेश ठाकुर ने कहा है कि इस मामले में निर्णय आलाकमान को करना है। सीएम के प्रधान सचिव पद से हटाए गए आईएएस राजीव। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का पद से हटा दिए गए हैं। उन्हें पंचायती राज विभाग का प्रधान सचिव बनाया गया है। बता दें, रविवार देर रात कार्मिक विभाग ने इस संबंध में सूचना जारी की है। एक्का के पास सूचना एवं जनसंपर्क और गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव का भी अतिरिक्त प्रभार था। इससे पहले दिन में पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने एक्का के खिलाफ भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए थे। प्रदेश भाजपा कार्यालय में उन्होंने आरोपों से संबंधित एक वीडियो क्लिप भी जारी किया, जिसमें एक्का फाइलों पर हस्ताक्षर करते दिख रहे हैं। वहीं इसके बगल में खड़ी एक महिला फाइल आगे बढ़ा रही है। Ranchi एयरपोर्ट से युवती के किडनैपिंग की कोशिश। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से एक युवती की किडनैपिंग की कोशिश की गई। हालांकि पुलिस की तत्परता से युवती बच गई है। आरोपी कैब चालक भी पुलिस के शिकंजे में आ चुका है। दरअसल बेंगलुरु से आई युवती ने एयरपोर्ट पर सरकारी बस स्टैंड जाने के लिए एक कैब बुक किया। एयरपोर्ट पर लगे कैब पर लड़की जैसे ही बैठे वैसे ही कैब चालक ने लड़की को गाड़ी के अंदर बंधक बना लिया और उससे ज़्यादा पैसा की मांग करने लगा। लेकिन युवती ने आनन फानन में अपने एक मित्र को फोन लगाया और पूरी घटना की जानकारी दी। पीड़िता की दोस्त ने Ranchi एयरपोर्ट थाने की पुलिस को जानकारी दी, जिसके बाद Ranchi पुलिस की टीम ने तुरंत ही सीसीटीवी फुटेज के आधार पर कैब चालक की गाड़ी के नंबर को ट्रैक किया।
Jharkhand के तिरसठ सौ स्कूलों में एक टीचर। Jharkhand सरकार ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए बजट जारी कर दिया है। कई विभागों को सौगात दी गई, लेकिन स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के बजट में शिक्षकों की नियुक्ति का जिक्र नहीं होने से अभ्यर्थी के साथ साथ शिक्षक संगठन भी परेशान है। बता दें, राज्य में 2015-16 के बाद से प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हुई है। स्थिति यह है कि राज्य में तिरसठ सौ ऐसे स्कूल हैं जो एक शिक्षक के भरोसे हैं, जबकि 12000 स्कूल में दो शिक्षकों के भरोसे चल रहे हैं। ऐसे स्कूल में अगर एक शिक्षक भी अवकाश पर रहे तो या तो स्कूल बंद करना पड़ेगा या फिर सभी क्लास की पढ़ाई नहीं हो पाती है। Jharkhand में नक्सल विरोधी अभियानों की सीआरपीएफ डीजी ने की समीक्षा। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक सुजॉय लाल थाउसेन केंद्रीय प्रशिक्षण कॉलेज का निरीक्षण करने रविवार को Jharkhand के Ranchi पहुंचे। इस दौरान उन्होंने राज्य में नक्सल विरोधी अभियानों की समीक्षा की। डीजी ने अधिकारियों को नक्सल विरोधी अभियान में तेजी लाने के निर्देश भी दिए हैं। जानकारी के मुताबिक डॉक्टर सुजॉय लाल थाउसेन ने सीटीसी का निरीक्षण करने और राज्य के नक्सल विरोधी अभियानों की समीक्षा करने के लिए Ranchi का दौरा किया है। देवघर में असम राइफल्स के जवान की मौत। देवघर जसीडीह मुख्य मार्ग पर देवघर dumka रेलवे ओवरब्रिज के पास अज्ञात वाहन के धक्के से बाइक सवार आर्मी जवान की मौत हो गई। मृतक का नाम अजय कुमार सिंह 35 वर्षीय है, जो असम राइफल के अरुणाचल प्रदेश में तैनात था। बता दें, होली की छुट्टी में सोमवार सुबह ही वह डाबर ग्राम के समीप गायत्री कॉलोनी स्थित अपने घर आया था। मूल रूप से वह धनबाद जिला के पुटकी थाना क्षेत्र के जाटोडी बस्ती का रहने वाला था। पिछले डेढ़ वर्ष से डाबर ग्राम के पास घर बनाकर रह रहा था। सात दिन के भीतर भारत माला परियोजना की राशि का भुगतान। Ranchi उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने सोमवार को समाहरणालय स्थित कार्यालय कक्ष में भू अर्जन संबंधित मामलों की अहम बैठक की, जिसमें अपर समाहर्ता राजेश कुमार बराबर, परियोजना निदेशक गुमला राजीव रंजन, परियोजना निदेशक Ranchi अंचल अधिकारी ओरमांझी बेड़ो एवं अन्य संबंधित अधिकारी मौजूद थे। इस दौरान उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने भूमि अधिग्रहण से संबंधित विभिन्न परियोजनाओं में अधिग्रहण एवं भुगतान के मामलों की समीक्षा करते हुए कई दिशा निर्देश दिए। इस बैठक के दौरान भारतमाला परियोजना में शेष उनतीस करोड़ पंचानवे लाख रुपए का भुगतान दिनांक 12 मार्च तक करने का निर्देश अंचल अधिकारी और मांझी को निर्देश दिया गया। बर्ड फ्लू के लक्षण दिखे तो रहे सावधान। वेटनरी कॉलेज के डीन डॉक्टर सुशील प्रसाद ने कहा है कि बोकारो के बाद Ranchi में बर्ड फ्लू के मुर्गियों की मौत की पुष्टि हुई है। इसमें एवियन इन्फ्लुएंजा की पुष्टि हुई है। ऐसे हालात में संक्रमित इलाकों की निगरानी और संक्रमित पोल्ट्री तक आम आदमी की पहुंच को प्रतिबंधित करने की जरूरत है। बर्ड फ्लू का एक वायरस इन्फेक्शन की तरह है, जो न सिर्फ पक्षियों बल्कि दूसरे अन्य जानवरों और इंसानों के लिए भी उतना ही खतरनाक है।
डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक एन एच पाँच एन एक की इन्फ्लुएंजा वायरस का एक प्रकार है और पक्षियों में एवियन इन्फ्लुएंजा बर्ड फ्लू बीमारी को जन्म देता है। इंसानों में इसके संक्रमण के मामले कभी-कभी सामने आते हैं, हालांकि इसका एक इंसान से दूसरे इंसानों में फैलना मुश्किल होता है। धन्यवाद।